Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम पढ़ने वाले हैं chordata बुक का नेक्स्ट टॉपिक। उसमें हम पढ़ेंगे dinosaurs के बारे में और उनके types एंड इवोल्यूशनरी उनके सिग्निफिकेंसेस, ठीक है। तो फर्स्ट हम देखते हैं कि dinosaur हमें पता है कि एक रेप्टाइल है, जो कि क्या होता है, हमें बोला इन्होंने बताया कि जो रेप्टाइल्स के एक डाइवर्स ग्रुप है जो क्या हो चुका है, अभी एक्सटिंक्ट हो चुका है और ये अर्थ के ऊपर 180 मिलियंस ईयर एगो कब ट्रासिक पीरियड से लेकर अराउंड टू ट्वेंटी two thirty million Cretaceous period तक approximately sixty five million year ago तक पाया गया था। और ये क्या इन्होंने आगे बोला है कि एक फैंटेस्टिक क्रिएचर है जो अपना एक सिग्निफिकेंट रोल प्रोवाइड करता है इवोल्यूशनरी हिस्ट्री के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट उन्होंने बोला है कि at the end of Triassic Thecodontia and Pseudosuchia, इन्होंने बोला है कि जब ट्रासिक का एंड होने वाला था तब हमारे पास थिकोडोंटिया और सूडोसूचिया जो किसके डिसेंट्स है, आर्कियोसोरिया के, इन्होंने क्या किया था, इन्होंने मीजोजोइक रेप्टिलिया, मीजोजोइक रेप्टिलिया हमारे पास क्या है, dinosaurs है, तो उनका क्या किया था इन्होंने, लाइक उनको अराइज करा था, ठीक है। सो नेक्स्ट हमारे पास आता है types ऑफ dinosaur. तो इन्होंने बोला है हमारे पास dinosaur को इन्होंने दो ऑर्डर्स के अंदर डिवाइड करा है या दो ग्रुप्स के अंदर डिवाइड करा है, किसके बेसिस पे, ऑन द बेसिस ऑफ इनके हिप स्ट्रक्चर के बेसिस, सूरोसोचिया और ऑर्निथीसिया, ठीक है। सुरोशिशियन, सुरोशिशियन dinosaur वो होते हैं, इनका मतलब होता है कि मीन्स रेप्टाइल्स हिप्स, मतलब इनके पास रेप्टाइल्स की तरह क्या होंगे, हिप्स प्रेजेंट होंगे, ठीक है। आगे इन्होंने बोला है कि इनके पास क्या क्या, लाइक इनके पास हम देखते हैं कि सुरोशिशियन dinosaurs हैं, उनके पास क्या होते हैं, जो पेल्विस होता है उनका वो कैसा होता है, ट्राई रेडिएट होता है, और जो, जो इनका प्यूबिस होता है वो इंटायरली सेपरेट होता है और क्या होता है, एंटीरियर टू इशियम। ने बोला है कि आगे दिस ग्रुप इंक्लूड, इन्होंने बताया कि इस ग्रुप के अंदर थीरोपोड्स आते हैं। थीरोपोड्स का मतलब होता है जिनके फोर लिम्स छोटे होते हैं और हाइंड लिम्स क्या होते हैं, बड़े होते हैं, और हाइंड लिम्स के अकॉर्डिंग ही वो लोकोमोशन करते हैं। तो इन्होंने आगे इसके कुछ एग्जाम्पल बताए, जैसे हमारे पास आ गया ट्राइनोसोरस रेक्स आ गया, वेलोकरेप्टर्स आ गया, जो क्या करते हैं हमारे पास बाइपेडल लोकोमोशन करते हैं, ठीक है। और इनकी डाइट कैसी पाई गई है, इनकी डाइट कार्निवोरस डाइट पाई गई है। जो हमारे पास सूरोपोड्स आ गए, ब्रैंकियोसोरस आ गया, डिप्लोडिकस आ गए, वो हमारे पास जो सुरेशियंस है उनकी क्या, उनकी, उनकी कुछ इन्होंने स्पेसिफिक करेक्टर्स बताए हैं, जैसे कि हो गया उनकी, उनकी जो नेक थी वो लंबी थी, उनकी टेल भी लंबी पाई गई थी, इनका मैसिव बॉडी था, और ये इनकी डाइट कैसी थी, ये हर्बीवोरस इन लाइक डाइट थे, ठीक है। आगे उन्होंने बोला कि ऑर्निथीसियन dinosaur क्या होता है। ऑर्निथीसियस dinosaur का मतलब हमारे पास बोला गया है कि इनके जो हिप्स थे वो बर्ड्स की तरह थे, ठीक है। उनके हिप्स किसकी तरह थे, रेप्टाइल्स की तरह, लेजर्ड्स की तरह, इनके हिप्स जो बर्ड्स की तरह पाए गए हैं। इन्होंने बोला कि इनके अंदर जो ऑर्निथीसियस हमारे पास dinosaurs हैं, उनके जो, लाइक उनकी जो क्या बोल सकते हैं, जो उनका पेल्विस है वो कैसा है, टेट्रा, टेट्रा रेडिएट है, और जो हमारे पास सुरोशियंस dinosaurs है उनका पेल्विस ट्राई रेडिएट है, ठीक है। और जो इनका पेल्विस, जो इन पास जो प्यूबिस है इनके पास वो क्या है, जो पैरेलल या बैकवर्ड प्रेजेंट है इस चिम के, ठीक है। आगे इन्होंने बताया कि जो हमारे पास ऑर्निथिशियन, ऑर्निथिशियन dinosaur है वो हर्बीवोरस होते हैं सारे के सारे, ठीक है। जैसे ट्राइकेरेप्टस हो गया, स्टेगोसोरस हो गया, एंक्लियोसोरस हो गया, ये क्या है हमारे पास सारे के सारे हर्बीवोरस है, और इन उनकी ये एक यूनिक इनकी हिप स्ट्रक्चर है जो किससे मैच होती है, बर्ड्स की तरह मैच होती है, ठीक है।
<clears throat> आगे उन्होंने बोला ये वर नॉट क्लोजली बट ये क्लोजली रिलेटेड नहीं है किसी मॉडर्न एवियन बर्ड से, ठीक है? जो मॉडर्न एवियन बर्ड्स थे उनके से क्लोजली रिलेटेड नहीं है। आगे हम देखते हैं इवोल्यूशनरी सिग्निफिकेंस ऑफ dinosaur के इवोल्यूशनरी सिग्निफिकेंस। तो इन्होंने बोला कि जो dinosaur है वो एक क्रूशियल रोल प्रोवाइड करते हैं evolutionary history of life of on the earth for several reasons. अब इन्होंने रीजंस क्या बताए, जैसे कि इनोवेशन हो गया, तो इन्होंने बोला जो हमारे पास dinosaur है उनकी न्यूमरस एडेप्टेशन हुई, जिसकी वजह से क्या हो गया कि वो अलग अलग जो इन्वायरमेंट है उनके अकॉर्डिंग वो थ्राइव मतलब कि सर्वाइव हो गए वहाँ पे, और उनका लाइक वो उनके थ्रू अडेप्टेड हो गए, ठीक है, नेचर के थ्रू। और इन्होंने बोला है कि इन, इस, इन, इस इनोवेशन के कारण इनके अंदर क्या हो गया था, इनका जो पोस्चर था वो अपराइट था और इनके अंदर रैपिड ग्रोथ रेट देखी गई थी और इनके अंदर एफिशिएंट रेस्पिरेटरी सिस्टम भी देखा जाता था। और उन्होंने बोला कि इसकी जो डिफरेंट डाइट्स थी, जैसे कैसे हार्बीवोरस हो गए, कार्निवोरस हो गए, जो भी इनके डिफरेंट डाइट्स के अकॉर्डिंग इनके अंदर स्पेशलाइज्ड डेंटाइंस देखे गए थे, ठीक है, अलग अलग types के इनके अंदर दांत देखे गए थे, ठीक है। आगे इन्होंने बोला इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी के अंदर इन्होंने बताया कि जो dinosaur है हमारे पास वो उन्होंने इकोलॉजिकल निके के अकॉर्डिंग बहुत ही वाइड रेंज के अंदर अपना इकोलॉजिकल निके ऑक्यूपाइड करा है, ठीक है। ये स्मॉल लाइक स्मॉल प्रीडेटर से लेके ये लॉन्ग नेक मतलब हार्बीवोरस जेंट हार्बीवोरस भी पाए देखे जा सकते थे, ठीक है। आगे इन्होंने बताया कि इन्होंने अपना एक डायनेमिक रोल प्रोवाइड करा है किसके अंदर, इवोल्यूशन ऑफ अदर ऑर्गेनिजम्स के अंदर, ठीक है, जो इनको उनको बहुत ज़्यादा इन्होंने इन्फ्लुएंस्ड भी कराया इकोसिस्टम को, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास आता है फिदर्ड dinosaur. इन्होंने इसके अंदर बताया कि जो हमने लाइक जो भी पार्टिकुलर जो पर्टिकुलरली अभी क्या हुआ था, डिस्क्राइब हुआ था कि जो ये dinosaur है वो थीरोपोड्स हैं, उनके ऊपर फीदर्स देखे गए थे, बट वो फीदर्स उनको क्या करते हैं, इंसुलेशन प्रोवाइड करने में, लाइक उनको हीट प्रोवाइड करने में, हीट जो इनकी लाइक एनवायरनमेंट के अंदर लॉस ना हो, इसके लिए उनको प्रिवेंशन के लिए इनके अंदर फीदर्स देखे गए थे, जो कि और इसके अंदर ये डिस्प्ले पर्पज़ के लिए भी देखे गए थे, लाइक शो ऑफ के लिए भी दिखाए गए थे, बट इनका कोई रोल नहीं था फ्लाइट के अंदर, ठीक है, जैसे कि बर्ड्स के अंदर देखी जाती है। नेक्स्ट हमारे पास आता है मास एक्सटिंक्शन। इन्होंने मास एक्सटिंक्शन के अंदर बताया कि जब नॉन एवियन जो dinosaur थे हमारे पास वो क्रूस्टेशियन पीरियड के अंदर क्या हो गए थे, लाइक कैटास्ट्रोफिस आस्ट्रियोट्स इम्पैक्ट के कारण इन्होंने क्या बोल गया था, ये इनका लाइक इस थ्योरी के अकॉर्डिंग इन्होंने बोला कि जब रेप्टाइल्स का एक्सटिंक्शन होना शुरू हो गया था उस टाइम क्या हुआ था, मैमल्स और बर्ड्स के अंदर उनके लाइक इनका इन नंबर में इंक्रीज देखा गया था उस टाइम, ठीक है, जो कि इन्फ्लुएंस करता है जो मतलब dominance of mammals and terrestrial ecosystem पर डोमिनेंस ऑफ मैमल्स दिखाता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे कंटिन्यूस इन्फ्लुएंस के अंदर इन्होंने बताया कि the study of dinosaur continuous to, इन्होंने बोला है कि जब हम dinosaur की कंटिन्यूस स्टडी करते हैं वो हमें प्रोवाइड करते हैं इनसाइट्स किसके बारे में, इवोल्यूशनरी बायोलॉजी के बारे में, पेलियोन्टोलॉजी के, के बारे में, अर्थ हिस्ट्री के बारे में, बाय रिकंस्ट्रक्टिंग dinosaur. जब हम dinosaur की एनाटॉमी को रिकंस्ट्रक्टिंग करते हैं तो क्या और उसके बिहेवियर और इकोलॉजिकल लाइक उन्होंने बोला कि साइंटिस्ट को बेटर अंडरस्टैंड मिलता है कि जो हमारे मतलब जो हमारी लाइफ थी, हमारा प्लेनेट था वो कैसे इवॉल्व हुआ और उसकी शेप हर चीज़ के बारे में, ठीक, लाइक जो लाइफ की शेप थी उसके बारे में हर चीज़ के बारे में इन्होंने एक अपना लाइक इंपॉर्टेंट रोल प्रोवाइड करा, ठीक है।
Thank you so much.